हेलो स्टूडेंट्स, हमने लास्ट लेक्चर में पॉलिनोमियल्स को कंप्लीट किया था। पॉलिनोमियल्स के अंदर एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज और फैक्टराइजेशन को हमने स्टडी कर ली थी। आज जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस का एचसीएफ और एलसीएम। बेसिकली आपको मैं बता दूं, पहली चीज़ तो ये कि ये जो टॉपिक है वो आपके एनसीईआरटी सिलेबस का टॉपिक नहीं है, ये टॉपिक है आपके आरबीएससी का। आरबीएससी जो नाइन्थ क्लास है उसका, उसके अंदर ये टॉपिक आता है, क्योंकि क्या होता है कि ntse के एग्जाम में आरबीएससी से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और एनसीईआरटी से भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो कभी-कभी हो सकता है एचसीएफ और एलसीएम से रिलेटेड क्वेश्चंस भी आपसे पूछे जा सकते हैं। तो आज जो हम पढ़ेंगे वो पढ़ रहे हैं एचसीएफ और एलसीएम का, एलसीएम ऑफ एल्जेब्रिक एक्सप्रेशंस या पॉलिनोमियल्स। ओके, अपन एचसीएफ, बेसिकली एचसीएफ होता क्या है? हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। हमने नंबर नंबर सिस्टम के अंदर एचसीएफ और एलसीएम की स्टडी कर रखी है, जहां पर एचसीएफ होता था हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, तो यहां पर भी वही है, और एलसीएम होता है हमारा लीस्ट कॉमन मल्टीप्लायर। जैसे हमने रियल नंबर्स के अंदर एचसीएफ एलसीएम पढ़ा, यहाँ पर भी पॉलिनोमियल्स के अंदर वैसे ही एलसीएम और एचसीएफ की स्टडी करनी है। तो हम इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। अ, जैसे मैं एक एग्जाम्पल ले रहा हूँ, find HCF and LCM of expressions, और एक्सप्रेशंस मैं आपको दे रहा हूँ thirty x cube y z square and twenty x square y square z. देखो आपको मैंने दो एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन दिए, first is thirty x cube y z square and second is twenty x square y square z. और आपको इसके एचसीएफ और एलसीएम फाइंड करने, मतलब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर और लीस्ट कॉमन मल्टीप्लायर। तो सब पहले मैं थोड़ा सा आपको नंबर सिस्टम से रिलेटेड एचसीएफ और एलसीएम की स्टडी कराता हूँ। जैसे मान लो मुझे फाइंड करना है ट्वेल्व, एटीन और थर्टी का एलसीएम और एचसीएफ। तो हम तीन नंबर्स का एलसीएम एचसीएफ कैसे फाइंड करते थे? सबसे पहले में हम इसको प्राइम फैक्टराइज करते थे कि ट्वेल्व को मैं क्या लिख सकता था, टू स्क्वायर इंटू थ्री की power one. As it is eighteen को मैं क्या लिखता था, two into three square by prime factorization, and thirty is equal to two into five into three. तो हम एलसीएम और एचसीएफ कैसे निकालते थे? सबसे पहले अगर मैं एचसीएफ की बात करूं तो एचसीएफ का मतलब होता था हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, मतलब इन तीनों नंबर्स में जो फैक्टर कॉमन है उसकी हाईएस्ट पावर क्या है। तो सबसे पहले तो अगर मैं देखूं तो टू यहाँ पर कॉमन नजर आ रहा है, लेकिन उसकी मिनिमम पावर कितनी है, वन। तो हम टू की पावर कितनी लिखते थे, वन। एज इट इज यहाँ पर थ्री की मिनिमम पावर भी कितनी है, वन। यहाँ पर थ्री कॉमन फैक्टर था तो मैंने टू का, टू की पावर वन और थ्री की पावर वन को दोनों के साथ ले लिया। फाइव क्यों नहीं लिया? क्योंकि दोनों नंबर्स में फाइव नहीं, ओनली सिर्फ थर्टी के अंदर फाइव है, तो फाइव इंक्लूड नहीं होगा। एज इट इज अगर मुझे एलसीएम निकालना होता था तो मैं क्या करता था, हर हर फैक्टर की हाईएस्ट पावर को लेता था। जैसे यहाँ पर टू की बात करूँ तो टू के मैक्सिमम पावर कितनी आती थी? टू, और थ्री की मैक्सिमम पावर भी कितनी है? टू, और फाइव यहाँ पर एक बार तो है ही सही, तो हमें फाइव को वन टाइम्स तो कैलकुलेट करना ही होता था। इस तरह से हम नंबर्स का एलसीएम एचसीएफ निकालते थे बाय प्राइम फैक्टराइजेशन। सेम काम पॉलिनोमियल्स के अंदर करना है। यहाँ पर आपके एक्सप्रेशंस क्या है? Thirty x cube y z square and twenty x square y square z. तो जब आप इनके एलसीएम और एचसीएफ फाइंड करेंगे तो एचसीएफ के अंदर आपको हाईएस्ट कॉमन फैक्टर लेना है, मतलब थर्टी और ट्वेंटी कौन से मैक्सिमम नंबर से डिवाइड होते हैं। जैसे थर्टी और ट्वेंटी के नंबर्स के एचसीएफ की बात करो तो टेन होगा, क्योंकि थर्टी टेन से भी डिविजिबल है एंड ट्वेंटी से भी डिविजिबल है। एक्स क्यूब और एक्स स्क्वायर में एक्स की मैक्सिमम पावर, एक्स की मिनिमम पावर टू है, तो हमारे एचसीएफ के अंदर एक्स की मिनिमम पावर टू आएगी। एज इट इज वाई और वाई स्क्वायर के अंदर वाई की पावर वन हो गई, और जेड स्क्वायर और जेड के अंदर जेड की मिनिमम पावर कितनी है? वन। तो हमारा जो एचसीएफ होगा वो होगा ten x square y z. और अगर मैं एलसीएम की बात करूँ तो एलसीएम का मतलब हमें मैक्सिमम पावर लेनी है, तो थर्टी और ट्वेंटी का एलसीएम तो होता है आपका sixty, as it is according to that numbers. जैसे हम नंबर्स का एलसीएम निकालते हैं वैसे ही हमने सिक्सटी निकाला। एक्स क्यूब और एक्स स्क्वायर में मैक्सिमम पावर थ्री है तो मैंने एक्स क्यूब ले लिया। वाई और वाई स्क्वायर के अंदर y square and z square and z के अंदर maximum power of z is two, यानी जेड स्क्वायर। तो इस तरह से हम एचसीएफ और एलसीएम को कैलकुलेट करते हैं। सेम वही नंबर सिस्टम से हमने रिलेट किया। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। एग्जाम्पल है आपके पास, find LCM and HCF of fifteen x cube y z square, eighteen x y z square and thirty x square y square z cube. आपको इस बार तीन एक्सप्रेशंस गिवन है और तीनों एक्सप्रेशंस के आपको एलसीएम और एचसीएफ फाइंड करने हैं। सबसे पहले मैं एचसीएफ के ऊपर आता हूँ, तो फिफ्टीन, एटीन और अगर थर्टी की बात करूँ तो हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या मिलेगा आपको? ये थ्री इंटू फाइव है, लेकिन फाइव फोर जगह कहीं भी नहीं है, लेकिन थ्री सबके अंदर है, तो फिफ्टीन, एटीन और थर्टी का एचसीएफ तो कितना हो गया? थ्री। एक्स क्यूब, एक्स और x square, minimum power x की वन है यानी एक्स हो जाएगा। Y, y and y square, minimum power of y is one यानी y, z square, z square and z cube, minimum power is z square. और अगर मैं एलसीएम की बात करूं तो एलसीएम कितना होगा? फिफ्टीन, एटीन और थर्टी। फिफ्टीन का मतलब तो होता था हमारा थ्री इंटू फाइव, एटीन का मतलब होता है हमारा three into two into three and thirty is two into three into five. तो यहाँ पर, अ, सबसे पहले तो थ्री की मैक्सिमम पावर टू होगी, क्योंकि यहाँ पर थ्री की मैक्सिमम पावर टू है, टू की मैक्सिमम पावर वन हो जाएगी एंड फाइव की भी मैक्सिमम पावर वन हो गई। मतलब ये तो हो गया आपके नंबर्स का एलसीएम। और अब अगर मैं बात करूं वेरिएबल्स के एलसीएम की, तो x cube, x और x square में x की मैक्सिमम पावर है आपकी 3, y, y और y square में y की मैक्सिमम पावर है आपकी 2 and z square, z square, z cube में मैक्सिमम पावर है आपकी 3। तो यहाँ पर फाइनली अगर मैं इसको रिजल्ट को देखूँ, कंपेयर कराऊँ तो वो कितना मिलेगा, 3 square is 9, 9 into 2 is, uh, 18, 18 into 5 is 90, x cube y square z cube आपका क्या हो गया, एलसीएम। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है आपके पास, find LCM and HCF of following expressions. First is x minus 1, x minus 2, x plus 3 and x plus 1, x minus 2 and x minus 3. And second question is x plus 1 का cube, x minus 3 का whole square, x plus 2 and x plus 1 square, x minus 3 and x minus 2. Okay. Uh, first question है हमारा, इसके अंदर हमें एलसीएम और एचसीएफ फाइंड करना है। तो सबसे पहले अगर मैं फर्स्ट क्वेश्चन की बात करूं तो यहाँ पे फैक्टर्स नजर आ रहे हैं x minus one, x minus two, x plus three. हमें क्या लेना है, अगर मैं एचसीएफ की बात कर रहा हूँ तो जो कॉमन फैक्टर नजर आ रहा है यहाँ पर, अगर मैं बात करूँ x plus one, x minus two and x minus three, तो ती-, दो, दोनों एक्सप्रेशंस में कॉमन फैक्टर कौन सा है, x minus वन यहाँ है लेकिन इधर नहीं है, x minus टू यहाँ पर भी है और यहाँ पर भी, तो एचसीएफ के अंदर x minus two one time आएगा, x plus three है लेकिन इधर x plus three नहीं है और, और कोई फैक्टर आपको कॉमन नजर नहीं आ रहा, तो HCF is x minus two. और अगर मैं एलसीएम की बात करूँ तो जो कॉमन है सबसे पहले x minus two उसको एज it is लिखते हैं हम, बाकी के जो फैक्टर्स रिमेनिंग बच जाते हैं उनको भी लिख देते हैं। x minus one के भी होगा इसके अंदर, x plus three भी होगा, x plus one भी होगा और x minus three भी होगा। तो इसका एचसीएफ तो सीधा सीधा जो कॉमन फैक्टर है x minus two लिया, और एलसीएम के अंदर एक तो पहली चीज जो कॉमन है वो लेते हैं और जो फिर रिमेनिंग बच जाते हैं वो सारे के सारे एक साथ लिख देते हैं। तो इसका एचसीएफ x minus two होगा एंड एलसीएम this. अगर मैं सेकंड क्वेश्चन की बात करूं तो सेकंड क्वेश्चन के अंदर भी एचसीएफ तो हमें कॉमन फैक्टर लेना है और वो भी मिनिमम पावर के साथ में। यहाँ पे x plus one की पावर थ्री और यहाँ x plus one की पावर टू है, तो सबसे पहले x plus one का स्क्वायर आपका कॉमन फैक्टर हुआ मिनिमम पावर के साथ में। यहाँ पर x minus three का स्क्वायर और यहाँ पर x minus three की पावर वन टाइम है, तो हमें x minus three की पावर वन टाइम लेनी पड़ेगी। एज it is यहाँ पे x plus two और यहाँ x minus two है, मतलब कॉमन फैक्टर और कुछ भी नहीं है। तो एचसीएफ हो गया आपका x plus one square into x minus three. अब अगर मैं एलसीएम की बात करूं तो एलसीएम के अंदर सबसे पहले तो हमें मैक्सिमम पावर लेनी है और जो एक्स्ट्रा बच जाता है वो भी लिखना है। तो x प्लस वन के क्यूब और x प्लस वन के होल स्क्वायर में मैक्सिमम पावर हुई आपकी x प्लस वन का क्यूब। X माइनस थ्री के होल स्क्वायर और x माइनस थ्री के अंदर मैक्सिमम पावर हुई आपकी टू, यानी x माइनस थ्री का whole square. And x plus two common नहीं है, लेकिन जो रिमेनिंग बच चुका है उसको अपन को लिखना पड़ेगा। तो x प्लस टू भी आएगा और x माइनस टू भी साथ में आएगा। तो ये तो इसका एचसीएफ हुआ और ये इसका एलसीएम हुआ। क्लियरली बात ये है कि अगर मुझे एचसीएफ निकालना है तो मिनिमम पावर्स निकालो आप कॉमन फैक्टर की, और अगर आपको एलसीएम निकालना है तो आप क्या निकालो, सबसे पहले जो कॉमन फैक्टर है उसको लिखो और जो रिमेनिंग बच जाते हैं वो, या फिर मैक्सिमम पावर्स लिख दो। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है आपका अगेन वही, find HCF and LCM of expressions. First is x square minus 5x plus 4 and x square minus 7x plus 12, and second part is x cube minus 5x square plus 6x and second is this. Uh, first part का हम सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें एचसीएफ और एलसीएम दोनों निकालने हैं। ओके, आपके पास गिवन एक्सप्रेशन से x square minus five x plus four and second is x square minus seven x plus twelve. तो जिस तरह से हम नंबर्स को प्राइम फैक्टराइज करते थे वैसे ही हमें सबसे पहले पॉलिनोमियल्स को क्या करना पड़ेगा, फैक्टराइज करना पड़ेगा, तभी तो मुझे फैक्टर्स मिलेंगे। जब और फैक्टर्स मिलने के बाद ही तो मैं उसमें से कॉमन फैक्टर वगैरह निकाल सकता हूँ। तो सबसे पहला काम है हमारा इन दोनों एक्सप्रेशंस को फैक्टराइज करना। तो आपके पास गिवन एक्सप्रेशंस थी x square minus five x plus four, first is this. अब आपको इसको फैक्टराइज कैसे करना है, ये फैक्टराइजेशन के तरीकों से आपको आना चाहिए कि ये क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल नजर आ रही है, इसके मिडिल टर्म को स्प्लिट करूँ अगर मैं फोर एक्स और एक्स में, क्यों? क्योंकि हमें प्रोडक्ट फोर चाहिए और सम माइनस फाइव चाहिए। माइनस फोर और माइनस वन में मैंने इसको स्प्लिट कर दिया। ये चीज़ आपको मैं, अ, पिछली क्लास में पढ़ा चुका हूँ। इन दोनों टर्म्स में से एक्स कॉमन लिया तो एक्स माइनस फोर, और इन दोनों में से माइनस वन कॉमन लिया तो भी x minus four, x minus four again common, इधर से रिमेनिंग बचेगा एक्स और इधर से माइनस वन। और जो सेकंड वाला एक्सप्रेशन है आपका x square minus seven x plus twelve, उसको भी आपको क्या करना पड़ेगा, फैक्टराइज करना पड़ेगा according to middle term, splitting the middle term. Twelve के दो ऐसे फैक्टर लेने जिनका सम माइनस सेवन हो, मतलब माइनस थ्री माइनस फोर। तो मैंने इस माइनस सेवन एक्स को माइनस थ्री एक्स और माइनस फोर एक्स में स्प्लिट किया, आगे की दोनों टर्म्स में से एक्स कॉमन लिया और पीछे के में से माइनस फोर को कॉमन लिया। एक्स माइनस थ्री आपको वापस से कॉमन मिलेगा, इधर से एक्स और इधर से माइनस का फोर। अब आपको इन दोनों का एचसीएफ और एलसीएम निकालना था।
तो अगर मैं एचसीएफ की बात करूँ तो एचसीएफ तो वो होगा जो इसका कॉमन फैक्टर है, x minus four, x minus one, x minus three, x minus four. तो यहाँ पर x minus four आपको कॉमन नजर आ ही रहा है, तो एचसीएफ हो गया आपका x minus four. और अगर मैं एलसीएम की बात करूँ तो सबसे पहले तो आप कॉमन फैक्टर लिखो और जो बच जाता है वो लिखना है सीधा सीधा x minus one, यहाँ से रिमेनिंग बचेगा और यहाँ से कितना x minus three. तो ये हो गया आपका एलसीएम और एचसीएफ। इसके सेकंड पार्ट पर आते हैं, सेकंड क्वेश्चन पर आपको निकालना है x cube minus five x square plus six x का और x की power four plus x cube minus six x square का एलसीएम और एचसीएफ। तो काम वही है आपका अभी भी, पहले इन दोनों को फैक्टराइज करेंगे। फैक्टराइज करने के लिए यहाँ से सबसे पहले x common लेते हैं क्योंकि फैक्टराइजेशन का फर्स्ट प्रोसेस होता है by taking common factor. Again यहाँ से कॉमन के बाद मिलेगा x square minus five x plus six. अगर मैं इसको देखूँ तो ये क्वाड्रेटिक ट्राइनोमियल है, splitting the middle term, six के दो फैक्टर टू और थ्री लिखेंगे तो दोनों का सम फाइव आपको नजर आ जाएगा। आगे की दोनों टर्म्स में से मैंने x common लिया तो x minus two और पीछे की दोनों टर्म्स में से माइनस थ्री कॉमन लिया तो भी कितना x minus two. Again आपको x minus two common नजर आ रहा है, इधर से बचेगा x और इधर से माइनस थ्री, यानी इसके तीन फैक्टर्स कौन से हुए, x, x minus two and x minus three. Same काम आपको इस वाले के साथ भी करना है। कुछ सबसे पहले देखो कुछ कॉमन नजर आ रहा है क्या, कॉमन नजर आ रहा है आपको एक्स स्क्वायर, निकाला बाहर, ये मिलेगा आपको। अब माइनस सिक्स को दो ऐसे फैक्टर्स में ब्रेक करना है जिसका सम प्लस का वन हो, तो minus three, sorry plus three and minus two. तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, एक्स स्क्वायर प्लस का थ्री एक्स माइनस का टू एक्स। आगे की दोनों टर्म्स में से एक्स कॉमन लिया और पीछे के में से माइनस के टू को कॉमन लिया। X square x plus three आपको अगेन कॉमन नजर आ रहा है, यहाँ से एक्स बचेगा और यहाँ से माइनस का टू, मतलब हमने दोनों पॉलिनोमियल्स या दोनों एक्सप्रेशंस को क्या कर दिया, फैक्टराइज। अब हमारा काम था एचसीएफ और एलसीएम निकालना। देखते हैं कॉमन फैक्टर क्या है, यहाँ पर x और यहाँ एक्स स्क्वायर है, तो मिनिमम पावर is x की power one. X minus two, x minus three, यहाँ पर x minus two और x plus three, तो x minus two आपको अगेन कॉमन नजर आ रहा है, यानी एच सी एफ तो कितना हो गया x into x minus two. और अगर अब मैं एल सी एम की बात करूं तो एल सी एम सबसे पहले तो x और एक्स स्क्वायर में मैक्सिमम पावर टू, फिर x minus two आपका कॉमन है तो वन टाइम लिख दिया, यहाँ से रिमेनिंग बचा x minus three और यहाँ से x plus three, तो आपका ये तो हो गया एच सी एफ और नीचे वाला हो गया आपका एल सी एम। इस तरह से हम, अ, पॉलिनोमियल्स के एच सी एफ और एल सी एम को कैलकुलेट करते हैं। नेक्स्ट टॉपिक बोलो है या फिर इसी से रिलेटेड कुछ टॉपिक है, स्टडी करते हैं उसकी, क्या है वो।
जैसे हम नंबर सिस्टम के अंदर दो नंबर्स ए और बी का एचसीएफ और एलसीएम कैलकुलेट करते हैं और कैलकुलेट करने के बाद हम आपको ये बताते हैं कि एचसीएफ और एलसीएम का प्रोडक्ट जो होता है वो इन दोनों नंबर्स के प्रोडक्ट के क्या होता है, इक्वल होता है। मतलब एचसीएफ इंटू एलसीएम क्या होता है, ए इंटू बी। सेम चीज यहाँ पर भी है कि if u of x and v of x are two polynomials, then उन दोनों का एचसीएफ और एलसीएम का प्रोडक्ट क्या होगा, इन दोनों पॉलिनोमियल्स के प्रोडक्ट के इक्वल, यानी u of x into v of x के। ये सिर्फ दो एक्सप्रेशंस के लिए ही अप्लाई होता है, तीन के लिए ही अप्लाई नहीं होता है। इससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस करते हैं। जैसे फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, if the product of if the product of two expressions are x minus 7 into x square plus 8x plus 12 and HCF of them is x my x plus 6, find LCM. हाँ, क्वेश्चन समझते हैं। क्वेश्चन के अंदर बोला है कि दो एक्सप्रेशंस का प्रोडक्ट है आपका x minus seven into x square plus eight x plus twelve और आपको उनका एच सी एफ दिया हुआ है एक्स प्लस सिक्स और फाइंड क्या करना है, एल सी एम। तो अकॉर्डिंग टू दिस थ्योरम हमें पता है कि H C F into L C M क्या होता है, वी, अ, दोनों पॉलिनोमियल्स का प्रोडक्ट, यानी कि u of x into v of x. आपको दोनों पॉलिनोमियल्स का प्रोडक्ट ये दे रखा है, यानी कितना है x minus seven into x square plus eight x plus twelve और आपको एच सी एफ भी कितना दे रखा है एक्स प्लस सिक्स और फाइंड क्या करना है एल सी एफ। तो अगर आपको एल सी एम फाइंड करना है तो इस एक्स प्लस सिक्स से क्या करोगे, इधर ले जाके डिवाइड, यानी कि आपका जो एल सी एम होगा वो कितना हो जाएगा x minus seven into x square plus eight x plus twelve divided by x plus six. आ, ये इसके सिंप्लीफाइड फॉर्म नहीं है, हम चाहे तो इसको फैक्टराइज करके आगे और सिंप्लीफाई कर सकते हैं कि जैसे 12 को दो ऐसे फैक्टर्स में ब्रेक करें जिनका सम कितना हो 6, यानी मैं उसको 6 और 2 में ब्रेक कर सकता हूँ। Splitting the middle term, eight x को मैं लिख रहा हूँ two x plus six x और नीचे की तरफ एक्स प्लस सिक्स चल रहा है। आगे की दोनों टर्म्स में से एक्स कॉमन लिया और पीछे से 6 कॉमन लिया, अगेन यहाँ पर x प्लस टू आपको कॉमन नजर आ रहा है, यहाँ से रिमेनिंग बचेगा x और यहाँ से सिक्स, तो आपका जो एक्सप्रेशन होगा वो कुछ इस तरह से होगा, divided by x plus six. Okay, यहाँ पर क्या मैं x प्लस सिक्स से x प्लस सिक्स को कैंसिल कर सकता हूँ, तो जो आपका एलसीएम होगा वो कितना आया, x minus seven into x plus two, और अगर आप इसे प्रोडक्ट करेंगे तो ये कितना मिल जाएगा, x square minus seven x plus two x minus fourteen, it means x square minus five x minus fourteen. Okay, तो गिवन एक्सप्रेशंस का प्रोडक्ट आपको दे रखा था, एलसीएम एक्स प्लस सिक्स है, तो एचसीएफ कितना होगा, x square minus five x minus का फोर्टीन। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं इसी से रिलेटेड। आते हैं हम इसी से रिलेटेड। हाँ, क्वेश्चन है आपके पास, if HCF and LCM of two quadratic expressions are x minus 5 and x cube minus 19x minus 30 respectively, then find both expressions. Okay, आपको दिया हुआ है कि दो क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल्स थी जिनका एलसीएम और एचसीएफ आपको गिवन है। एचसीएफ है आपके पास कितना, x माइनस फाइव, और आपके पास एलसीएम कितना है, x cube minus nineteen x minus thirty आपके पास क्या है, एलसीएम। आपको फाइंड करना है दोनों के दोनों क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन। ओके, पहली चीज़ तो मैं आपको बता दूं, अकॉर्डिंग टू नंबर सिस्टम जो एलसीएम होता है वो मल्टीपल होता है किसका, एचसीएफ का। मतलब अगर मैं एलसीएम को एचसीएफ से डिवाइड करूं तो रिमाइंडर इज जीरो आता है, यानी एचसीएफ एलसीएम का फैक्टर होता है। तो यहाँ पर ये एलसीएम भी क्या होगा, इस x माइनस फाइव का फैक्टर। तो बाकी के फैक्टर्स निकालने के लिए मैं इस x माइनस फाइव से क्या कर रहा हूँ, इस एलसीएम को डिवाइड कर रहा हूँ, क्योंकि हम ट्राइनोमियल्स के, अ, फैक्टर्स किस तरह से निकालते हैं, एक फैक्टर पता करके डिवाइड करके। तो x से x क्यूब को डिवाइड करेंगे x square time, x cube minus five x square, sign change करेंगे, प्लस का फाइव एक्स स्क्वायर और minus nineteen x minus thirty as it is. ये चीज़ मैं आपको Division एल्गोरिथम के अंदर स्टडी करवा चुका हूँ। अगेन फाइव एक्स स्क्वायर को एक्स से करेंगे तो प्लस का five x, five x is multiply by x minus five, तो five x square minus twenty five x, sign change किए, माइनस नाइनटीन और प्लस का ट्वेंटी फाइव यानी सिक्स एक्स बचेगा रिमेनिंग, साथ में minus thirty. Six x is divided by x is six, तो ये बनेगा six x minus thirty. Sign change किया हमने, कितना? जीरो। यानी इसका सेकंड फैक्टर आपको कितना मिलेगा, x square plus five x plus six. तो जो आपका एलसीएम है वो किस में कन्वर्ट हो चुका है, x minus five into x square plus five x plus six के अंदर। भाई ये तो हो गया आपका फर्स्ट फैक्टर, और सेकंड फैक्टर कितना हो गया, x square plus five x plus six. अभी आप ये भी क्या है, एक क्वाड्रेटिक है, आप इसे भी क्या कर सकते हो, फैक्टराइज कर सकते हो by splitting the middle term, कि सिक्स को दो ऐसे फैक्टर में ब्रेक करो कि उसका सम कितना मिले, फाइव, यानी टू और थ्री। तो मैंने क्या करा, इस फाइव को two x and three x में डिवाइड किया। आगे की दोनों टर्म्स में से अगर मैं कॉमन की बात करूँ तो एक्स कॉमन नज़र आ रहा है और पीछे से थ्री कॉमन नज़र आ रहा है। अगेन एक्स प्लस टू आपको कॉमन फैक्टर है और second factor is x plus three, यानी एच सी एफ तो था x minus five, L C M कितना, x minus five, x plus two and x plus three. लेकिन क्या हमें L C M H C F से एक्सप्रेशंस मिले? अभी तक तो बिल्कुल भी नहीं मिले। तो अब मैं आता हूँ एक्सप्रेशंस क्या क्या हो सकते हैं, क्या क्या पॉसिबिलिटीज है। सबसे पहले चीज़ एच सी एफ है आपका एक्स माइनस फाइव, तो दोनों के दोनों एक्सप्रेशंस में एच सी एफ तो प्रेजेंट होना कंपलसरी है, यानी एक फैक्टर तो आपको एक्स माइनस फाइव दोनों एक्सप्रेशंस में लेना पड़ेगा। एक्स माइनस फाइव हो चुका है, यहाँ से भी मिल चुका है। अब बची बात एक्स प्लस टू और एक्स प्लस थ्री की। हो सकता है वो दोनों किसी एक के अंदर हो और एक के अंदर कुछ ना हो, क्या हो सकता है इसके अंदर हो इसके अंदर नहीं हो, या ये भी हो सकता है कि एक फैक्टर इसके अंदर हो और एक फैक्टर इसके अंदर हो। सपोज मैंने एक्स प्लस टू को इसके अंदर लिया और सेकंड वाले एक्स प्लस थ्री को इसके अंदर। ओके, मैंने दोनों के दोनों एक्सप्रेशन एक के अंदर क्यों नहीं लिए? क्योंकि हमारी एक्सप्रेशंस कैसी है, क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन। क्वाड्रेटिक मतलब टू डिग्री की एक्सप्रेशन। यहाँ पे अगर मैं दोनों फैक्टर को एक साथ लिखूंगा तो ये क्वाड्रेटिक एक क्यूबिक बन जाएगी और नीचे वाली लीनियर बन जाएगी, जो कि हमें नहीं चाहिए, हमें चाहिए क्वाड्रेटिक। तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो दोनों रिमेनिंग फैक्टर बचे उनको एक एक में सिंगल सिंगल में डिवाइड करना पड़ेगा। तो x प्लस टू को इसके साथ लिया और x प्लस थ्री को इसके साथ लिया। तो आपके जो एक्सप्रेशंस होंगे, first is x minus five into x plus two and second is x minus five into x plus three. जब आप इसे मल्टीप्लाई करोगे तो ये गिवन रिजल्ट कितना दे देगा, x square minus three x plus ten, और जब आप इसे मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितना दे देगा, x square minus two x minus fifteen, यहाँ पर भी माइनस टेन होगा। यानी जो आपके एक्सप्रेशंस आए हैं वो कौन कौन से हैं, first is x square minus three x minus ten and second is x square minus two x minus fifteen. इन दोनों का आपका एच सी एफ तो हो गया एक्स माइनस फाइव और एल सी एम हो जाएगा x cube minus nineteen x minus thirty. Okay, तो आज की क्लास को यहीं ख़त्म करते हैं। Thank you very much.